ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। देश को बांटने वाला बिल आखिर लोकसभा में पास हुआ। जब से मोदी सरकार हुकूमत में आई है, मजहबी तशद्दुद में ही इजाफा होता गया है, ना कि भारत की मईशत बेहतर हुई है। तरक्की अगर हुई है तो सिर्फ नफरत का बाजार में अदावत, तशद्दुद, जहर, इसी का बाजार हमेशा सरगर्म रहा है। लोकसभा में 311 के मुकाबले में 80 वोटों से बिल पास हुआ। आखिर मोदी सरकार इस बिल को लाकर आखिर क्या हासिल करना चाहती है, समझ में नहीं आता। देश बर्बादी की राह पर चल पड़ा है, पर इन्हें और बर्बाद करने की ही पड़ी हुई है। और शहरियती तरमीम बिल को पास कर किस तरह सिर्फ मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, सारी दुनिया देख रही है। लोकसभा में बिल पास होने के बाद वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अमित शाह की तारीफ फरमाई और कहा कि सदियों पुरानी रस्म को ख़त्म कर दिया गया। सवाल सिर्फ मुसलमानों का नहीं है और सवाल वाकई भाईचारगी को जिंदा रखने का है, इसको कायम रखने का है। देश के अंदर जिस कदर ये गंगा जमनी तहजीब एक ज़माने से चलती आई, उसको बरकरार रखने का है। बदरुद्दीन अजमल साहब ने कहा कि क्या मुसलमानों का मुहाफ़िज़ अल्लाह है? उन्होंने कहा कि मुसलमानों पर और इस्लाम पर हर रोज़ हमला किया जा रहा है। क्या हमारे बुजुर्गों ने और असलाफ ने इसलिए कुर्बानी दी थी कि आज मुसलमानों के साथ इस तरह का रवैया किया जाएगा? सारा मुल्क खामोश रहा। आखिर हमारा जुर्म क्या है कि हम मुसलमान हैं? ऐसा आसाम के एमपी बदरुद्दीन अजमल साहब ने कहा। वही असदुद्दीन ओवैसी ने यह बिल मुस्लिम दुश्मनी पर मुबनी बिल कहते हुए कहा कि मैं इस बिल की मुखालफत करते हुए फाड़ता हूं, क्योंकि तशद्दुद के बिल को महात्मा गांधी ने भी फाड़ा था। ओवैसी ने ट्वीट कर कहा कि आधी रात को एक झटके में जब पूरी दुनिया सो रही थी, आज़ादी, बराबरी, भाईचारा और इंसाफ के बारे में भारत के आदर्श के साथ धोखा और फरेब किया गया है। लोकसभा में अक्सरियत के साथ मंजूर किया गया, अब राज्यसभा में मंजूर होना है। पर ऐसा लग रहा है कि देश को बांटने वाले बिल को किसी तरह मंजूर किया जाएगा। मुखालिफत में कांग्रेस पार्टी, तृणमूल कांग्रेस के तेरह रुकन पार्लिमान, समाजवादी पार्टी के नौ, वामदल के छह, टीआरएस के छह, डीएमके के पांच, आरजेडी के चार, आम आदमी के तीन, बीएसपी के चार और अन्य यानी कि बाकी दिगर 21 रुकन अब तक के अपने रुख के मुताबिक इसके मुखालफत करेंगे। अब राज्यसभा में इस बिल को रखा जाना है, जहां से पास होने के बाद में ही यह कानून की शक्ल लेगा। बीजेपी के पास अब तक कुल तिरासी रुकन है और पास होने के लिए 121 की जरूरत है। मुखालफत में 110 है, लिहाजा कुछ और सांसदों को जोड़ना होगा और जोड़ तोड़ में वैसे भी अमित शाह और मोदी माहिर है। अगर कुछ संसद वॉकआउट भी करते हैं तो इसका फ़ायदा सीधे बीजेपी को होगा। अगर इन्हें कोई फिक्र नहीं है कि देश का मुस्तकबिल कितना भी अंधेरे में चला जाए, कई इल्मी दानिश्वरों का कहना है हर रोज उठते सवालों को मोदी सरकार जवाब नहीं देना चाहती और वो मुश्किल में है और उन्हें जवाब देना मुश्किल भी होता जा रहा है, तो लिहाजा किसी तरह से इन्हें दूसरी तरफ जहन को मोड़ देना था। जाहिर है राम मंदिर का भी मसला फिर से उठाकर देश की दिशाभूल करने की कोशिश की, पर यहाँ पर उन्हें कामयाबी नहीं मिली क्योंकि मुसलमानों ने कोई रद्द अमल ही नहीं दिया। जबकि कई सारे लोगों ने यहाँ पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि बीजेपी के दबाव में ही आकर सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर के हक में फैसला सुनाया, लिहाजा फिर से देश की जनता रोटी कपड़ा और मकान पर सवाल ना पूछे, बढ़ती बेरोजगारी भुखमरी पर सवाल ना पूछे, इसके लिए सिटीजन अमेंडमेंट बिल का हंगामा खड़ा किया गया। और मीडिया तो बस इसके लिए ही तैयार रहता है। कांग्रेस ने धर्म के नाम पर बंटवारा किया था इसलिए बीजेपी कर रही है, यानी हर मसले को जिम्मेदार कांग्रेस को ही ठहरा जाए, इनके हम कांग्रेस की हिमायत नहीं कर रहे, लिहाजा इनके लिए सिर्फ कांग्रेस ही एक दलील होती जा रही। दूसरी तरफ देश की जनता का क्या फैसला होगा यह एक असल बात है, क्योंकि गुवाहाटी में क्या यानी शहरियती तरमीम बिल को लेकर बहुत बड़ा यानी कि एहतजाजी जुलूस का एहतमाम किया गया था, जिसमें हजारों लोगों ने शिरकत फरमा कर इसकी मुखालिफत का मुजाहरा किया। यह भी कहा जा रहा है कि देश में हिंदू राष्ट्र का एजेंडा नाफिज करने के लिए मुसलमानों को दूसरा शहरी बनाने का मंसूबा बीजेपी के जानिब से किया जा रहा है। देश में सेक्युलर जहन के लोगों ने मुखालिफत तो की है, पर इसमें शिद्दत अभी होनी चाहिए। सिर्फ मुसलमानों की मुखालिफत कोई मायने नहीं रखती। देश की गंगा जमुनी तहजीब को बचाना है तो सेक्युलर जहन के लोगों को पेश पेश आना पड़ेगा। देश को बांटने की साजिश जिस तरह से फिरका परस्त तंजीमों की जानिब से की जा रही है, दरअसल मुस्लिम माशरा भी इसे अनजान है, क्योंकि कई सारे मुस्लिम दानिश्वर या तो डरे हुए हैं या डर कर खामोश बैठे हुए हैं या इन्हें आने वाले खतरात अंदेशा नहीं है। जैसे ही सिटीजन अमेंडमेंट बिल को पास किया, अमेरिका ने भी इसकी मुखालफत करते हुए कहा कि भारत के वजीर दाखिला अमित शाह पर पाबंदी लगा देनी चाहिए, क्योंकि यह बिल हिंदुस्तान की सेक्युलर तारीख और मुल्क के आईन के खिलाफ है, जो बगैर किसी मजहबी इम्तियाज के बराबरी की जमानत देता है। एक प्रेस रिलीज में अमरीकी कमीशन ने कहा कि अगर यह बिल संसद में पास हो जाता है तो अमरीकी सरकार को भारत के वजीर दाखिला अमित शाह और दिगर लीडरों पर पाबंदी के बारे में सोचना पड़ेगा। अब देखना है कि क्या अमरीकी कमीशन बराए बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी का दबाव भारत के उन लीडरों पर कितना पड़ता है जो सिर्फ नफरत और मजहबी तशद्दुद की ही सियासत करते हैं, जिनका मकसद भारत को हिंदू राष्ट्र करना है। अब फैसला तो देश की जनता को भी करना होगा कि सदियों से चलती आ रही भाईचारगी की तहजीब को बचाकर सारे जहां से अच्छा बनाना है या भारत का भी नेपाल बनते हुए हम सबको देखना है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।